मेरठ से आते हैं या उत्तर प्रदेश से आते हैं तो एक नाम जरूर जरूर आप जानते होंगे और वो है बीएसपी सरकार में पूर्व मंत्री रहे और बड़े कद्दावर नेता याकूब कुरैशी का। याकूब कुरैशी पूर्व मंत्री रहे हैं और बहुजन समाज पार्टी के आपको बता दें कि कद्दावर नेता रहे हैं। मेरठ से उनके बेटे इमरान कुरैशी ने भी लगातार बीएसपी से टिकट मांगी थी, लेकिन ऐन वक्त पर उनकी टिकट काटकर उनकी जगह दूसरे व्यक्ति को टिकट दे दिया गया था। आपको बता दें कि मेरठ से लोकसभा चुनाव के अंदर बहुजन समाज पार्टी ने याकूब कुरैशी को ही लड़ाया था और कुछ वोटों से ही चुनाव हार गए थे। आपको बताने की कोशिश करें तो इस विधानसभा चुनाव नतीजे आने के बाद याकूब कुरैशी पर याकूब कुरैशी को पूरे उत्तर प्रदेश का बड़ा मीट कारोबारी माना जाता है। बड़ा मीट आपको बता दें कि कारोबार उनके क्षेत्र में माना जाता है और बड़ी तादाद के अंदर उनका इस इस क्षेत्र के अंदर आपको बता दें कि वो जुड़े हुए हैं। लेकिन योगी आदित्यनाथ की सरकार दोबारा शपथ लेने के बाद याकूब कुरैशी पर लगातार कार्रवाई हो रही है। याकूब कुरैशी की अभी तक की कई सारी मैट मैट जो मीट फैक्ट्रियां हैं उन पर आपको बता दें कि योगी आदित्यनाथ सरकार के द्वारा कार्रवाई की जा चुकी है। खबर यह है कि करीब आपको बता दें कि 25 टन से ज़्यादा पैकिंग किया हुआ जो मांस है वो, और आपको बता दें कि छः टन के आसपास अनपैक्ड जो मांस था उसको आपको बता दें कि सरकार ने नाश्ता नाबूद किया है। इसके अलावा याकूब कुरैशी जो है उनका एक हॉस्पिटल है, उसको भी ताला लगा दिया गया है, उस पर भी नोटिस भेजा गया है। वहीं आपको बता दें कि याकूब कुरैशी की जो फैक्ट्रियां हैं उस पर एमडीए जो है बुलडोजर चलाने की तैयारियां कर रही है। तो यानी कि योगी आदित्यनाथ सरकार आने के बाद बहुजन समाज पार्टी के कई सारे नेताओं पर आपको बता दें कि अभी तक कार्रवाई हुई है, जिसमें बीएसपी के पूर्व नेता रहे या अनुपम दुबे हो, उनका भी नौ पॉइंट कुछ करोड़ रुपए की आपको बता दें कि संपत्ति कुर्क है वो की गई है। साथ ही आपको बता दें कि बरेली के जो भोगीपुरा क्षेत्र है वहाँ के ब्लॉक प्रमुख और बीएसपी के नेता योगेश पटेल के आपको बता दें कि बारात घर पर और इधर मेरठ के अंदर भी आपको बता दें कि उन पर कार्रवाई लगातार की जा रही है। यानी कि इस वक्त योगी आदित्यनाथ का बुलडोजर एक बार फिर से सोशल मीडिया पर और उत्तर प्रदेश में काफ़ी चर्चा में। मिलेंगे इस वीडियो में अपडेटों के साथ, तब तक आपसे लेते हुए लाइक कीजिए, कमेंट।